वीरांगना रानी मां दुर्गावती के चरणों में सत सत नमन, श्रद्धा सहित प्रणाम। आज रानी मां का बलिदान दिवस है। आज के दिन ही मुगलों से लोहा लेते हुए उन्होंने अपना बलिदान दिया था। स्वधर्म, स्वराज, अपनी संस्कृति और स्वाभिमान के लिए अंतिम सांस तक लड़ी। वो सुशासन की सूत्रधार थी। लगभग तेईस हजार गांवों में उन्होंने उस समय विकास के अद्भुत कार्य किए थे और ये तेईस हजार गांव धन धान्य से परिपूर्ण थे। अपने अल्प जीवन काल में उन्होंने बावन लड़ाइयां लड़ी, जिनमें इक्यावन में उन्होंने विजय प्राप्त की। akbar की सेनाओं को भी तीन बार पराजित किया, तीन बार हराया। और जब आसफ खान ने विशाल सेना लेकर आक्रमण किया और तब जब ये लगा कि इस बार विजय में कठिनाई है, तो मुगलों के हथियार उनके शरीर को अपवित्र ना कर पाएं, इसलिए अपनी कटार अपने सीने में उतार कर उन्होंने बलिदान दिया। रानी मां हम सबकी श्रद्धा और आस्था की केंद्र है। रानी मां हमें स्वाभिमान, सम्मान और स्वधर्म के लिए सब कुछ न्योछावर करने के लिए प्रेरित करती है। रानी मां सुशासन की प्रतीक। इतने तालाब उन्होंने बनवाए, विकास के अनेकों काम किए, मंदिरों का निर्माण, तालाबों का निर्माण, धर्मशालाओं का निर्माण, जो आज भी जनता को बड़े उपयोगी सिद्ध हो रहे हैं। रानी मां दुर्गावती के बलिदान दिवस के अवसर पर बाईस तारीख से पांच यात्राएं हमने निकाली है सरकार ने, जो अलग-अलग गांव से होती हुई रानी मां के बलिदान की गाथा जनता के बीच रखती हुई सत्ताईस तारीख को शहडोल पहुंचेंगी। रास्ते में अनेकों जगह श्रद्धा के सुमन रानी मां को अर्पित किए जाएंगे, अनेकों कार्यक्रम होंगे।
जनता की भागीदारी हो रही है और हमारे बच्चे और हमारी वर्तमान पीढ़ी भी ढंग से रानी माँ दुर्गावती की प्रेरक गाथाएं सुन रही है। आपके यहाँ से भी यात्रा अगर गुजरे तो ज़रूर आप श्रद्धा सुमन अर्पित कीजिए। ये अत्यंत प्रसन्नता की बात है कि हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी एक वैभवशाली, गौरवशाली, संपन्न, समृद्ध और शक्तिशाली भारत के निर्माता हैं, दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं। वो वीरांगना रानी माँ दुर्गावती के चरणों में श्रद्धा के सुमन 27 तारीख को शहडोल में अर्पित करने आ रहे हैं। और बलिदान दिवस के उपलक्ष्य में वहाँ कार्यक्रम का आयोजन है। उस कार्यक्रम में भी दो बड़े अभियान वो जनता को समर्पित करेंगे। एक सर्वसाधारण के उपचार के लिए आयुष्मान भारत योजना के जो कार्ड है, आयुष्मान कार्ड, एक करोड़ से ज़्यादा madhya pradesh में ही वितरित करेंगे, जिसमें पांच लाख रुपए तक का इलाज प्राइवेट अस्पतालों में भी निःशुल्क हो पाएगा। और उस समय गांव-गांव में कार्यक्रमों का आयोजन पच्चीस हजार स्थानों पर होगा। प्रधानमंत्री जी प्रतीकात्मक रूप से कार्ड बांटेंगे, लेकिन गांव-गांव में फिजिकली हितग्राही उपस्थित होंगे और उनको कार्ड बांटे जाएंगे, शहरों में भी बांटे जाएंगे। Health and wellness wellness centre पर और बाकी प्रमुख स्थानों पर भी ये कार्ड वितरित किए जाएंगे। एक और हम विशेषकर आदिवासी भाई बहनों में, बाकी में भी सिकल सेल एनीमिया की भयानक बीमारी, एक ऐसी बीमारी जो जीवन भर तकलीफ देती है, उससे मुकाबला करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी sickle cell anaemia mission launch करेंगे। और इस अवसर पर शहडोल में पखरिया गांव में वो अलग-अलग संवाद के कार्यक्रम भी करेंगे। मैं आज स्वयं वीरांगना रानी मां दुर्गावती के बलिदान दिवस पर नर्रई नाला जाकर उनको श्रद्धा सुमन अर्पित करने वाला था, लेकिन बारिश के मौसम के कारण, मौसम की प्रतिकूलता के कारण आज मैं यहाँ से भी श्रद्धा के सुमन वीरांगना रानी माँ दुर्गावती के चरणों में अर्पित कर रहा हूँ। और ग्वालियर में भी एक कार्यक्रम में उनके चरणों में श्रद्धा के सुमन अर्पित करूंगा।
आज रानी माँ के चरणों में प्रणाम करते हुए हम यही संकल्प लेते हैं कि अपनी जनता को सुशासन देंगे, अपने देश पर कोई आंच नहीं आने देंगे और ज़रूरत पड़ी तो अपने देश के लिए हम सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार रहेंगे। वीरांगना रानी माँ दुर्गावती के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। इस अवसर पर उपस्थित बहनों और भाइयों का अभिनंदन। हमारे सभी जनप्रतिनिधि साथी जो यात्रा के साथ जा रहे हैं उनको भी धन्यवाद। 27 जून को शहडोल में मिलेंगे। वीरांगना रानी माँ दुर्गावती की जय। प्रणाम, नमस्कार।